हेलो फ्रेंड्स, इस प्रकृति की सुंदरता के साथ साथ स्वाद के ख़जाने के लिए हम आपको लेकर चलते हैं अपने किचन में। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Hello friends, Dev garden with Swad के ख़जाने में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ chiken curry. अब आप कहेंगे कि chiken curry तो हर कोई बनाता है। जी हाँ, बनाता है, लेकिन आप जो बनाइएगा ना, मेरे तरीके से बना करके देखिए, यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी और यमी लगेगा। और अगर बना लीजिए तो फिर हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइएगा ज़रूर, हम इंतज़ार करेंगे आपके कमेंट्स का। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो है हमने यहाँ पे कढ़ाई ली है। कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ एक से डेढ़ चम्मच, बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल मैं अभी डाल रही हूँ, बाद में मैं कोई भी ऑयल मतलब ऐड नहीं करूँगी। जब हमारा ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे चिकन। जी हाँ, यहाँ चिकन को भी फ्राई करने के लिए थोड़ा सा तेल की मात्रा ज़्यादा ज़रूरी थी, तो मैंने इसी समय ऐड कर लिया, क्योंकि बाद में फिर ना तेल निकालने की ज़रूरत पड़े और ना ही तेल जो है ऐड करने की ज़रूरत पड़े। तो इसमें हम फ्राई करेंगे चिकन को। मैं यही जो है सीक्रेट आप लोगों को बताना चाहती थी, क्योंकि ऑलरेडी आपने देखा होगा कि चिकन को हम डायरेक्ट जो होते हैं वॉश करके और मसाले में डाल करके भूनते हैं, लेकिन हम यहाँ पर मसाले में भूनने से पहले जो है इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बिल्कुल चिकन को एकदम डीपली फ्राई नहीं करना है। थोड़ा जब तक चिकन का जो है कलर वो थोड़ा चेंज ना हो जाए, हल्का ब्राउन हो जाए तब तक। और भूनते समय हम इसमें नमक नहीं ऐड करेंगे, क्योंकि नमक ऐड करने से चिकन जो है वो पानी छोड़ देगा। और फ्लेम को जो है मीडियम पर ही रख करके भूनेंगे। तो अब हमारा चिकन जो है वो हल्का भून चुका है, तो हम इसे अलग निकाल देंगे। और इसी तेल में जो है हम एक तेज़पत्ता डालेंगे, चार मीडियम साइज़ के प्याज डालेंगे, कटा हुआ प्याज स्लाइस में। और अब इस प्याज को भी हम थोड़ी देर के लिए भूनेंगे और भूनने के साथ साथ हम इसे गलाएंगे भी। तो आपको पता है फ्रेंड्स, प्याज को हम जल्दी भूनने के लिए और जल्दी गलाने के लिए नमक की ज़रूरत पड़ती है। तो हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करने के बाद एक दो बार चला करके हम इसे कवर कर देंगे। हम प्याज को थोड़ा मीडियम आंच पर ही कवर करके भूनेंगे, जिससे कि हमारा प्याज जो है फ्राई भूनने के साथ साथ थोड़ा गल भी जाए, आधा गल भी जाए। तो ये बीच बीच में चलाते भी रहना है, नहीं तो प्याज तली में जल जाएगा। जब हमारा प्याज भुना जाएगा, ब्राउन हो जाएगा, तब हम इसमें एक चम्मच जो है अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। पेस्ट डालने के बाद एक दो बार चला करके उसको मिक्स कर देंगे प्याज के साथ। फिर हम इसमें लगभग एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और लगभग एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच जो है हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। इन मसालों को देने के बाद जो है डेढ़ से दो चम्मच पानी भी दे देना है पहले, क्योंकि ये ड्राई मसाला है, सूखा हुआ मसाला है। और सूखा मसाला जब आप गर्म कढ़ाई में डालेंगे ना तो वो तली में जो होता है वो चिपक जाता है और जल जाता है। तो इसलिए इसमें डेढ़ दो चम्मच जो है पानी भी साथ में ऐड कर दीजिए, जिससे कि मसाले जो है जले नहीं। और इसे हम थोड़ी देर अच्छे से भून लेंगे। जब हमारा मसाला प्याज के साथ अच्छे से भुना जाएगा तो हम इसमें चिकन डालेंगे। चिकन डालने के बाद जो है हम डेढ़ से दो मिनट इस मसाले को चिकन के साथ थोड़ा सा चलाते हुए भी भून लेंगे, जिससे कि सारे मसाले जो है चिकन में कोट हो जाए। और अब इसमें जो है लगभग आधा चम्मच जो है हम चिकन मसाला ऐड करेंगे। चिकन मसाला देने के बाद फिर हम इसे एक दो बार चला देंगे और फिर हम लगभग जब तक हमारा अच्छे से चिकन पक ना जाए, मसाले अच्छे से भून ना जाए, तब तक हम इसे ढक करके बीच बीच में चलाते हुए हम इसे थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, लगभग पंद्रह मिनट में हमारा जो चिकन है मस, मसालों के साथ अच्छे से भुन, भुना भी चुका है और पक चुका है। तो ये फिर हम इसे बिना कवर किए हुए हम अच्छे से जो है इसको मीडियम फ्लेम पर फिर चलाते हुए, कंटिन्यू चलाते हुए भूनते जाएंगे, क्योंकि इस समय जो होते हैं ना मसाले, वो कढ़ाई की जो तली होती है उसके किनारों में जो होती है वो चिपकने लगती है। तो वहाँ से हम सबको छुड़ाते हुए मसालों को हम चिकन को थोड़ी देर के लिए भूनते रहेंगे। भूनने में कोई भी कंजूसी नहीं करना है, जितने अच्छे से ये भुनाएगा ना उतना ही टेस्टी लगेगा। तो इसे हम अच्छे से भूनेंगे। लगभग पाँच से छः मिनट तक हमें मीडियम फ्लेम पे भूनते रहना है। और देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू आनी शुरू हो गई है। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच जो है गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला डालने के बाद जो है हम इसे बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनेंगे, डेढ़ से दो मिनट बस। और इसको भूनने के बाद जो है हम इसमें चाहे तो आप इसे ऐसे ही ड्राई चिकन को भी आप नान के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा। नहीं तो फिर इसको ग्रेवी चाहते हैं तो लगभग एक गिलास जो है इसमें ग्रेवी के थिकनेस के अकॉर्डिंग आप इसमें पानी ऐड कर दीजिए। और हम फिर मसालों को अच्छे से उस पानी में जो है अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे अच्छे से हमारा जो ग्रेवी है वो तैयार हो जाए। अभी तैयार नहीं हुआ है, अभी मिलाने के बाद फिर हम इसे लो मीडियम पे, बिल्कुल लो, सॉरी लो फ्लेम पे हम इसे जो है थोड़ी देर के लिए लगभग सात से आठ मिनट ग्रेवी को पकने देंगे। और सात से आठ मिनट के बाद जो है देखिए हमारा चिकन कितना अच्छा दिख भी रहा है और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है, खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा ज़रूर। अगर नए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारे ये चैनल सिर्फ खाने के स्वाद के लिए ही नहीं है, प्रकृति प्रेमी भी हूँ मैं, तो उसके भी वीडियो अपलोड होंगे। Thank you friend.